दूद अगर बरतन से उबल कर बहार आ जाए तो क्या समझना चाहिए ज्योतिश शास्त्र का नुसार हमारे आसपास होने वाले घटनाएं हमारे भविश्य के और संकेत करती हैं हमारे आसपास होने वाले चीज़ें भविश्य में होने वाले शकुन अप्शकुन का संकेत देती हैं जैसे अगर आप कहीं जा रहे हूं और बिल्ली ने आपका रास्ता काड़ दिया तो जियोती शास्त्र का नुसार ये शुब नहीं होता है अक्सर आपने देखा होगा कि दूद उबलते समय थोड़ी से लापरवाही के वज़े से या कभी कभी नजर हड़ जाने की वज़े से दूद उबलकर बरतन से बाहर गिर जाता है है तो ये एक समान से घटना लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि आपके भविश्य से जुड़ी बातों की और इशारा करती है जोती शास्र के नुसार यदि किसी बरतन से ठंडा दूद गिर जाए तो ये भविश्य में होने वाले किसी अप्शकुन घटना के और संकेत करता है ठंडे दूद के गिरने पर इसे नजर अंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि ये अप्रिय घटना के घटितोने का संकेत देता है अक्सर लोगों के मन में असंदे होता है कि उबलते हुए दूद का बरतन से गिरना शुब होता है या शुब आपके मन में शायद इसी तरह के कुछ ख्याल आते हूं परनतु आज हम आपके इस भ्रम को दूर कर देते हैं क्योंकि अगर जोती शास्त्र की माने तो अगर दूद उबलकर आपके बरतन से बाहर गिरता है तो यह एक शुप संकेत होता है उबलता हुआ दूद बरतन से गिरे तो समझना चाहिए कि आपको जल्द ही बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि जान बोज कर दूद बरतन से बाहर ना गिरे बलकि अंजाने में हुआ हो